Hello everyone, welcome to my channel. और यहाँ हूँ मैं किचन में और मसाले रोस्ट कर रही हूँ, जीरा, धनिया और राई और मिर्ची। और यहाँ पे मैंने चार पांच लहसुन की कलियाँ लिया है और इसको मिक्सर में ग्राइंड करेंगे। देखिए मैंने पीस लिया है। और आज मैं बना रही हूँ करेले की सब्ज़ी। इसको सुखाकर इस तरह से कट कर लिए हैं। यहाँ पे ऑयल रख दिया है। ऑयल गरम हो जाने के बाद इसमें हम ऐड कर देंगे जो करेले कट करके रखे थे। और करेले मैंने पहले ही वॉश कर लिया था, जब इसका पानी सूख गया सो इसको इस तरह से मैंने कट कर लिया। इसके बाद इसको ढककर पकाएंगे। और यहाँ पे मैंने दो आलू इस तरह से कट कर लिया है धुलकर, क्योंकि मैं करेले में डालने वाली हूँ आलू। और मुझे इस तरह करेले आलू की सब्ज़ी मिक्स में बहुत अच्छी लगती है। तो जब थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाएगा, इसके बाद इसमें ऐड कर दूंगी मैं आलू। और इसमें मसाले डालेंगे, हल्दी पाउडर और जो मैंने मसाले पीस करके रखे थे उसको भी इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए, और इस अपने अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड करेंगे। इसके बाद मैं ऊपर से इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ और डाल रही हूँ दो खड़े हरे मिर्च। और इसको इस तरह से चलाएंगे और ढक करके पकाएंगे। सो आप वीडियो लास्ट तक देखिएगा। और मैं करेले हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ, सूखा और इस तरह से। तो ये देखिए इस थोड़ा सा पक चुका है और आलू तो ऑलरेडी पक चुका है और इसको मेरे को बिल्कुल अच्छे से पकाना है। इसके बाद इसमें अमचूर पाउडर ऐड कर देंगे और यहाँ पे मैंने एक प्याज कट करके रखा था उसको भी डाल देंगे। और आमचूर पाउडर डालने से क्या होता है कि इसका कड़वापन जो होता है वो नहीं लगता है। और थोड़ा सा इसमें डाल देंगे गरम मसाला। तो हम हमेशा ऐसे ही करेले बनाते हैं और एक बार आप लोग भी इस तरह से करेला बनाकर ट्राई करिएगा, एक बार नहीं लगेगा और इस बहुत ही टेस्टी लगेगा। सो इस तरह से इसको पकाएंगे और इसको तब तक पकाएंगे तब तक इसका कलर बिल्कुल चेंज ना हो जाए, थोड़ी सी करारी ना हो जाए, तब तक इसको पकाएंगे। पहले ढक कर पकाएंगे, फिर इसको इस तरह से ओपन करके पकाएंगे। तो मैं पका लूँगी। तो देखिए पकने के बाद कुछ इस टाइप से हो गया है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, मुझे तो बहुत ज़्यादा ही पसंद है। तो चलिए मैं अपने लिए खाना निकाल लेती हूँ।
तो आज का हमारा लंच है दाल, चावल और सब्जी।
हेलो गाइस, गुड आफ्टरनून। और मैं अभी आपसे मिल रही हूँ लंच करने के बाद। और लंच में आज क्या बना था, दाल चावल और सब्जी, आप लोगों ने देखा। और अभी टाइम हो रहा है एक बज रहे हैं और आज तारीख है पाँच तारीख। और आज के दिन क्या हो रहा है ये सभी को पता है। और आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। आप लोग को पता है कि पाँच तारीख को, मतलब आज अयोध्या में श्री राम मंदिर बनने के लिए नींव रखी जा रही है। और ये काम पता है आप लोगों को कब से पेंडिंग पड़ी हुई है, नहीं हो पा रहा था। सो हमारे मोदी जी आज गए हैं और वो नींव रख रहे हैं। सो आज बहुत खुशी का दिन है। तो देखते हैं शाम में यहाँ शायद कुछ प्रोग्राम भी है और शाम में हम लोग भी दीपक जलाएंगे। और आप लोग बताइए कैसे हैं, क्या चल रहा है। तो लंच करने के बाद आप लोग को पता है नींद बहुत आती है, सो मैं अभी थोड़ी सी रेस्ट कर लेती हूँ और आप लोगों से मिलती हूँ मैं इवनिंग में।
तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ किचन में रेस्ट की, और इसके बाद मैं सीधे आ गई हूँ किचन में क्योंकि दोपहर के बर्तन पड़े हुए थे, तो मैंने सोचा पहले उसको वॉश कर लेती हूँ। सो मैं बर्तन वॉश कर लेती हूँ, इसके बाद मैं मिलती हूँ।
गुड इवनिंग। और अभी मैंने बर्तन वॉश कर दिया है, जो भी दोपहर के थोड़ी बहुत बर्तन थे उन्हें वॉश करके मैंने रख दिया है। और अभी इवनिंग का टाइम हो रहा है, शाम के साढ़े पाँच हो गए हैं। और आपको बैकग्राउंड म्यूजिक में सुनाई भी दे रहा होगा क्योंकि मंदिर में गाना बजने लगा है। क्योंकि यहाँ शाम सवेरे, मतलब सवेरे इधर छः बजे से चालू होता है और इधर पाँच बजे से आठ नौ बजे तक बजता रहता है। सो अभी बजने लगा है और आज शायद कुछ कार्यक्रम भी है वहाँ। और अभी मेरे को कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है क्योंकि मैंने रक्षाबंधन में कुछ नहीं बनाया था। बैठ जाती, इसके बाद बात करती हूँ।
रक्षाबंधन में जैसे आप लोग पता है सेवैयाँ बनाई थी मीठे में, इसके अलावा तो कुछ नहीं बनाया था। और हमारे घर में मतलब किसी त्यौहार में बने या ना बने, रक्षाबंधन और होली। रक्षाबंधन में तो मतलब ये सब बनती हैं, गुजिया, पापड़, पूड़ी, खीर और मिठाइयाँ, बहुत सारे पकवान बनते हैं। बट मैंने नहीं बनाया तो मैं सोच रही हूँ आज मैं कुछ बना लेती हूँ, क्योंकि कल मैंने खोआ बना के रख दिया था तो मैंने सोचा मैं भी आज गुजिया बनाती हूँ। बहुत दिन से मतलब गुजिया नहीं बनाया तो चलिए मैं अभी गुजिया बनाती हूँ।
तो ये है मावा और इसमें हम ऐड करेंगे शक्कर। इसको मैंने पीस कर ऐड किया है और शक्कर अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं जितना मीठा खाना चाहें। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी ड्राई फ्रूट और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आप जो भी ड्राई फ्रूट ऐड करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो मैंने सबको अच्छे से मिक्स कर लिया तो ये रेडी हो चुका है। इसके बाद मैं लगा लूँगी ये मैदे का आटा। सो इसका डो मैंने बना के रेडी कर लिया है। तो चलिए इसके लोइयाँ बना लेते हैं और इसको बेल लेते हैं और इसके बाद बनाते हैं गुजिया। तो यहाँ पे मैंने बेल लिया है और इसको ऐसे चम्मच से इस तरह से लेंगे और इस तरह से इसको फोल्ड करके मैं इसको हाथ से ही बना रही हूँ यहाँ पर, क्योंकि मुझे हाथ की ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इस तरह से मैं इसको इस तरह से इसमें डिज़ाइन बना दूँगी। तो ये देखिए, ये देखने के बाद देखिए कितना अच्छा लगता है। सो इसी तरह से मैं सारे गुजिए बना के रेडी कर लूँगी। तो ये हमारे गुजिया बन के रेडी हैं। अब इसको मैं डीप फ्राई कर लेती हूँ। सो यहाँ पे मैंने लिया ऑयल, रिफाइंड ऑयल। इसके बाद इसमें जब ये गर्म हो जाएगा तो इसमें ऐड कर देंगे गुजिया और इसको डीप फ्राई कर लेंगे। ये गुजिया हमारा फ्राई हो चुका है, अब इसको हम निकाल लेंगे। तो हमारे गर्मा गर्म गुजिया बन के भी रेडी हो चुके हैं।
तो हमारी इवनिंग की पूजा हो गई है और देखिए पीछे अंधेरा हो गया है और मंदिर में चल रहा है सुंदरकांड का पाठ और साथ में ही खाना बन रहा है वहाँ, जो भंडारा बोलते हैं वही भंडारा है। अपने मोहल्ले के जितने भी हैं सभी लोगों ने चंदा मिलाकर ये सुंदरकांड और भंडारे का प्रोग्राम रखा है। सो आज वही चल रहा है यहाँ और हर जगह ही बहुत अच्छे से धूमधाम से मनाया जा रहा है। तो चलिए मैं आप लोग को दिखाती हूँ यहाँ का माहौल कैसा है और ऐसा लग रहा है कि दीपावली आ गया है और बहुत मतलब पटाखे फुलझड़ी।
मस्त गाते हैं गाना।
तो यहाँ पे देखिए सुंदरकांड का पाठ चल रहा है और कुछ लोग अंदर बैठे हुए हैं और कुछ लोग बाहर बैठे हुए हैं चेयर लगा के, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। और इधर किनारे साइड भंडारे की व्यवस्था की जा रही है और ऊपर साइड यहाँ मोमबत्ती लगा रहे हैं और सभी के यहाँ मोमबत्तियाँ और दीपक और बहुत सारे पटाखे फूट रहे हैं। ऐसा लग रहा है दीपावली आ गई है।
सो गाइज़ इस ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड करती हूँ और आपसे मिलती हूँ एक नए ब्लॉग के साथ। Bye bye.